गुड मॉर्निंग चिल्ड्रेन बच्चों, एक कविता है, नौ व नव, पौ में रौ दिन की मात्रा, भौ में आ की मात्रा सॉरी, नौ व नव, क्लास सिक्स का, नौ व नव, पौ में रौ दिन की मात्रा, भौ में आ की मात्रा, तो प्रभात, नव प्रभात, नव मतलब सॉरी, नया, नव मतलब नया और प्रभात मतलब प्रातः, सवेरा, सुबह। नव प्रभात। नव प्रभात का मतलब जब हम सो कर उठते हैं, जगते हैं सुबह को, तो सब कुछ ताज़ा दिखता है, नया नया दिखता है, चारों ओर जो है एक अलग प्रकार की ताजगी महसूस होती है, फ्रेशनेस। क्यों? क्योंकि बारह घंटे की रात के बाद जो एक सुबह आती है, अपने साथ आनंद, खुशी, पेड़ हवाओं से झूमते नजर आते हैं, चिड़ियाँ चहचहा के अपने रास्ते वह कहीं और जाते हैं, तो गाय और गाय के बच्चे बछड़े टुनुर मुनुर झुरमुर करते रहते हैं। मुर्गा जो है बांग दे के कुकरू कुक करके चिल्लाता जगाता है, है ना। काम करने वाले लोग, किसान जो है वह खेत की ओर अग्रसर हो जाते हैं, मजदूर अपने काम के लिए तैयार होकर काम पर जाते हैं, जो लोग ऑफिस जाने वाले होते हैं वह ऑफिस जाते हैं, जिन्हें ट्रेन पकड़ना होता है वह ट्रेन पकड़ने के लिए स्टेशन की ओर भागते हैं, जिन्हें बस पकड़ना होता है वो जल्दी से तैयार होकर बस स्टैंड पहुंचते हैं। मतलब लोगों में एक अलग तरह की स्फूर्ति, फ्रेशनेस आ जाता है, लोग आनंद से, उल्लास से भर जाते हैं। यही तो प्रातःकाल का सबसे खुशी का समय रहता है। और सबसे अच्छा बात है बच्चों कि प्रातःकाल में जो हवा बहती है उसमें ऑक्सीजन जो है, जो हम ऑक्सीजन लेकर सांस लेते हैं, वह हंड्रेड परसेंट साफ रहता है, क्लीन रहता है, जो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ठीक है, तो हम लोग क्या करें, देखो इस कविता को पढ़ते हैं। आया सुभग सवेरा राही, अग जग की निद्रा है टूटी, अरुण किरण अंबर में छूटी, किया मलय ने फेरा राही, आया सुभग सवेरा राही। फिर से मैं पढ़ता हूँ। आया सुभग सवेरा राही, अग जग की निद्रा है टूटी, अरुण किरण अंबर में छूटी, किया मलय ने फेरा राही, आया सुभग सवेरा राही। डाल डाल में फूटी कोपल, डाल डाल में फूटी कोपल, स्वर्णिम त्राम नील और उज्ज्वल, किसने रंग बिखेरा राही, आया सुभग सवेरा राही। तुम भी अपनी आँखें खोलो, कनक किरण के जल में धोलो, मन का मिटे अंधेरा राही, आया सुभग सवेरा राही। भर लो यह आलोक प्राण में, विहंगों के रब कंठ गान में, नव प्रभात बन डालो राही, आया सुभग सवेरा राही। फिर से मैं पढ़ता हूँ। आया सुभग सवेरा राही, अग जग की निद्रा है टूटी, अरुण किरण अंबर में छूटी, किया मलय ने फेरा राही, आया सुभग सवेरा राही। डाल डाल में फूटी कोपल, स्वर्णिम त्राम नील और उज्ज्वल, किसने रंग बिखेरा राही, आया सुभग सवेरा राही। तुम भी अपनी आँखें खोलो, कनक किरण के जल में धोलो, मन का मिटे अंधेरा राही, आया सुभग सवेरा राही। भर लो यह आलोक प्राण में, विहंगों के रब कंठ गान में, नव प्रभात बन डालो राही, आया सुभग सवेरा राही। स्पेलिंग करते हैं। आ यो में आ के मात्रा या आया, सौ में छोटा सु भग और सुभग, सौ ब में एक की मात्रा, रौ में आ की मात्रा रा, सवेरा, रौ में आ की मात्रा, ह में बड़ा की मात्रा ही, राही, है ना। सुभग मतलब भाग्य को बदल देने वाला, और राही मतलब राह में चलने वाला को राही कहते हैं। तो सुबह के समय जो राही है उनको बोला जा रहा है, कोई आदमी को।
अ ग अग, ज ग जग, क में बड़ाई की मात्रा की, नौ में छोटाई की मात्रा, द्र में आ की मात्रा, द में र पदिन की मात्रा, ये क्या चीज़ की मात्रा, ये द में र पदिन की मात्रा, आ की मात्रा निद्रा, हम ह में आई की मात्रा, ट में बड़ा की मात्रा, ट में बड़ाई की मात्रा टी, टू टी। निद्रा मतलब नींद, ठीक है। और र में छोटा ऊ की मात्रा, मूर्धन्य नौ। देखो र में छोटा ऊ या बड़ा ऊ यहीं पे लगता है, ठीक है। यहाँ जैसे लगा वैसे नहीं लगता है, सिर्फ र में जो छोटा ऊ या बड़ा ऊ का मात्रा यहाँ लगता है, ठीक है। और र में छोटा ऊ की मात्रा, मूर्धन्य नौ। अरुण मतलब सूर्य, अरुण सूरज को अरुण भी कहते हैं। क में छोटा की मात्रा की, र न किरण, औ ऊपर अंगस्वर, ब और अंबर, म में ए की मात्रा और छ में बड़ा ऊ की मात्रा, ट में बड़ा का टी, छूटी। अंबर मतलब आकाश। क में छोटाई की मात्रा, य में आ की मात्रा किया, म ल या मलय, ने, फ में ए की मात्रा, र में आ की मात्रा रा, फेरा, र में आ की मात्रा, ह में बड़ाई की मात्रा ही, राही, आ य में आ की मात्रा या, आया, सुबह सवेरा राही। अब अगला चार लाइन, ठीक है, समझ में आ गया। सवेरा जो है होते ही लोगों की नींद टूट गई और सूरज की किरणें जो है अंबर से निकली और मलय ने फेरा राही। मलय मतलब मलय पर्वत जो है वहाँ से जो हवा आती है उसको बोला कि या पूरा राही को फिर से अलग कर दिया, मतलब खुशी कर दिया। ड में आ की मात्रा ल डाल, ड में आ की मात्रा ल डाल, म में ए की मात्रा अंश में, फ में बड़ा ऊ की मात्रा, ट में बड़ा ऊ, ट में बड़ा ई की मात्रा टी, फूटी, क में ओ की मात्रा अंश प ल कोपल, ठीक है। शव संयुक्त न छोटाई र रेफ म स्वर्णिम, त में आ की मात्रा, म में र पदेन की मात्रा त्राम, नौ में बड़ाई की मात्रा ल नील, औ र और, छोटा उ ज ज संयुक्त व ल उज्ज्वल, क में छोटा की मात्रा, क में छोटा की, श नौ में एक की मात्रा नहीं किसने, र ऊपर अंगस्वर ग रंग, ब में छोटा की मात्रा बी, ख में ए की मात्रा, र में आ की मात्रा रा बिखेरा, रा ह में बड़ाई की मात्रा ही राही, आया सुबह सवेरा राही। तो में छोटा का तू म तुम भी, भ में बड़ाई की मात्रा भी, अ प नौ में बड़ाई की मात्रा नहीं अपनी, आ ऊपर चंद्रबिंदु, ख में एक की मात्रा खे आंखें, ख में ओ की मात्रा, ल में ओ की मात्रा खोलो, क न क कनक, क में छोटा की र न किरण, कनक मतलब सोना, ठीक है, सूर्य गोल्ड।
क में की र न किरण, क में एक मात्रा के, ज ल जल, म में एक की मात्रा अंशवार, ध में ओ की मात्रा, ल में लो धोलो, म न मन, क में आ की मात्रा का, म में छोटा की मात्रा मी, ट में एक की मात्रा टे मिटे, अ ऊपर चंद्रबिंदु, ध में एक की मात्रा, र में आ की मात्रा अंधेरा, रा, ह में बड़ा की मात्रा राही, आया सुभग सवेरा राही। भ र भर, ल में ओ की मात्रा लो, य यह, आ, ल में ओ की मात्रा क आलोक, प में र पदिन की मात्रा, आ की मात्रा मूर्धन्य न प्राण, स म में एक की मात्रा स्व में, ब में छोटाई की मात्रा ह, ग में की मात्रा अंश बिहंगो, क में बड़ाई की मात्रा की, र व रब, क ऊपर अंशवा ठ कंठ, ग में आ की मात्रा गा, न गान, म में एक की मात्रा अंश में, न व नव, प र पदिन की मात्रा, भ में आ की मात्रा, तो प्रभात, ब न बन, ड में आ की मात्रा, ल में ओ की मात्रा लो डालो, रा ह में बड़ा की राही, आया सुबह सवेरा राही। इस कविता को लिखा है सोहन लाल द्विवेदी ने। किसने लिखा इस कविता? कवि कौन है? सोहन लाल द्विवेदी। बच्चों, ये कविता तुम्हें याद करना है और परीक्षा में ये आएगा, इसका प्रश्न उत्तर बाद में।